Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पे और आज यहाँ पर हम क्लास स्टार्ट कर रहे हैं application of integral chapter number eight जो कि NCERT में दिया हुआ है, cbse NCERT में। और मैं यहाँ पर एक बात आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर जो चैप्टर है, इस चैप्टर, ये चैप्टर बोर्ड के लिए तो इम्पॉर्टेंट है ही है, बट बोर्ड से ज़्यादा यहाँ पर हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि हम इस चैप्टर को अपने कॉम्पिटिटिव के लिए थोड़ा डिटेल में पढ़ें। इसलिए यहाँ पर मैं NCERT बुक नहीं, NCERT की एग्जाम्पलर बुक लेकर के स्टार्ट कर रहा हूँ इस चैप्टर को, जो कि थोड़ा सा उससे डिफिकल्ट है और उसमें अच्छे क्वेश्चन दिए हुए हैं। ओके, तो आपको करना क्या है बच्चों की थोड़े से लेवल तो हाई है, बट जहाँ पर भी आपको प्रॉब्लम आनी है आपको मेरे को वहाँ पर जो है रोक करके मेरे को वहाँ पे क्वेश्चन आपको करने हैं। Okay, so welcome you all maths by Lokesh sir and we starting the chapter application of integral. Hindi में इसका नाम है समाकलन के अनुप्रयोग। ओके, समाकलन के अनुप्रयोग। तो एक एक लाइन बाय लाइन मैं इसको चैप्टर को कंप्लीट करूंगा। इसका ये पहला पार्ट है, सुबह की पहली क्लास है, आपको मजा भी आने वाला है। तो सबसे पहले हमें करना क्या है, देखिए इस, इस चैप्टर का उद्देश्य क्या है। इस चैप्टर का उद्देश्य है कि आपको किसी भी कर्व का एरिया निकालना पड़ेगा। टू डी कर्व, कौन सा curve? Two D curve. Two D curve मतलब जिनको आप पेपर में बना सकते हो उनको आप टू डी कर्व का एरिया निकालना, निकालना आपको आना चाहिए। भाई अब आप कहेंगे एरिया तो सर हमें पहले से निकालते बनता है, फिर क्यों ये करवा रहे हो? आप कहोगे सर एरिया सर्कल का कितना होता है? Pi r square. Okay, rectangle का कितना होता है? लेंथ इंटू ब्रेड्थ। तो ये एरियाज तो आपको पहले ही से पता है, फिर क्या आफत आ गई इस चैप्टर को कराने की? देखिए आपको जो एरिया पता है ना, वो कैसे एरिया पता है आपको? रेगुलर एरिया पता है, मतलब कुछ डिफाइंड कर्व के ही एरिया पता है, इसको कह लो सिंपल कर्व। आपको बच्चों सिंपल कर्व के एरिया पता है, ओके, जैसे आर्क ऑफ द सर्किल हो गया है ना। मगर कुछ आपको कुछ नए एरिया की मैं बात करूं, जैसे फॉर एग्जांपल ये आपके पास पैराबोला है, ओके, और ये पैराबोला जो है, ये पैराबोला कितना एरिया शेड कर रहा है, कहां तक, जैसे मान लो ये अपनी लेटस रेक्टम का, ये इसकी लेटस रेक्टम है जिसको नाभिलंब बोलते हो। मैं बोलूंगा कितना एरिया शेड कर रहा है तो आपको नहीं पता। मैं आपसे बोलूंगा एलिप्स है, एलिप्स कितना एरिया शेड कर रहा है, एलिप्स यानी दीर्घवृत्त बच्चों, तो कितना एरिया शेड कर रहा है आपको नहीं पता है ना। तो आपको कुछ एरियाज आपको पता नहीं है, कुछ तो पता है आपको, जैसे वृत्त का क्षेत्रफल आपको पता है कि पाई आर स्क्वायर होता है, मगर कुछ ऐसे बहुत सारे कर्व हैं, बहुत सारी ज्योमेट्रीज हैं जिनके एरियाज आपको पता नहीं है, तो उनको आपको हल करने के लिए आपको ये चैप्टर, उनके एरिया को निकालने के लिए ये चैप्टर का इस्तेमाल किया जाता है। तो कैसे भी आड़े तिरछे उल्टे पुल्टे कैसे भी कर्व हों, बस शर्त है कि वो प्लेनर हो। प्लेनर यानी कि टू डी में हो, मतलब आप उनको कागज में बना सको।
है ना? अब आप कहोगे कि इसमें से आपको गोले का एरिया चाहिए, तो भैया गोले का एरिया आप इसमें से नहीं निकाल सकते हो, क्योंकि गोला क्या होता है, थ्री डी होता है, प्लेन के बाहर भी होता है, प्लेन के बाहर ही होता है, प्लेन के अंदर तो केवल एक पॉइंट टच करता है, है ना। आप इसमें से कहोगे कि हमें कोन निकालना है, शंकु का एरिया, तो शंकु यानी कोन का एरिया नहीं निकाल पाओगे इस मेथड से, क्योंकि कोन क्या है, थ्री डी शेप है। बट ये हमको क्या देता है, ये हमको देता है टू डी शेप। आइए तो इसका रूल पढ़ लीजिए भाई साहब। इसमें तीन प्रकार की सिचुएशन है, तीन प्रकार की सिचुएशन है। एक area with the X axis, दूसरा area with the Y axis, और तीसरा area between two curve. Okay, ये चार रूल आपके सामने लिखे हुए हैं और ये चार रूल आपके सामने बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए पहला रूल क्या कह रहा है, थोड़ा सा डिटेल में लेकर के चलते हैं। ओके, <clears throat> अपने दोस्तों को क्लास शेयर कर दीजिए, जो लोग ज्वाइन करना चाहें वो आ जाएं तो बहुत फ़ायदा होने वाला उनका। ओके, देखिए तो यदि मैं बात करूं area bounded with X axis, X axis मतलब एक्स एक्सिस के साथ बद्ध होने वाला क्षेत्रफल। तो ये देखिए यहाँ पर ये एक्स एक्सिस के साथ मान लीजिए ये कोई कर्व है, y is equal to F x, y is equal to F x. आपको किसके साथ क्षेत्रफल निकालना है, एक्स एक्सिस के साथ। तो एक तो शुरुआती लिमिट आपके पास होनी चाहिए कहाँ से कहाँ तक, तो x इक्वल टू ए और x इक्वल टू बी, मतलब ये लिमिट हो गई x इक्वल टू ए से लेके x equal to B. In short जिसको आप सीधे ए से बी लिखते हो, ऐसा x लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, ए से लेके बी। भाई ये किसकी लिमिट है, ये x की लिमिट है, तो वेरिएबल किसका होगा, x का होगा, और फंक्शन किसका होगा, जब आपके पास इंजेक्शन x का है तो मरीज भी किसका होना चाहिए, x का। तो कुल मिलाकर के एफ एक्स डी एक्स और लिमिट लगेगी a से लेके b, तो a से लेके b एफ एक्स को हम क्या बोलते हैं, y डी एक्स। तो ओके, तो area shaded with X axis अपनी अपनी कॉपी में बना लीजिए। एक्स एक्सिस के साथ बनाया गया जो एरिया होता है, जो क्षेत्रफल होता है, वो कितना होता है बच्चों, ओके, वो होता है ए से लेकर के B F x D x, और एफ एक्स की वैल्यू किसके इक्वल होती है, वाई के, क्योंकि वाई हो तो एक्स का फंक्शन होता है, तो देख के कंफ्यूज मत होना, इसी को बोलते हैं ए से लेकर के बी वाई डी एक्स। बोलो समझ में आया बच्चों, यस और नो बोलो।
Yes sir.
ओके, तो ये हमारे पास आ गया किसके साथ का क्षेत्रफल, एक्स अक्ष के साथ का क्षेत्रफल, एक्स अक्ष के साथ खींचा हुआ क्षेत्रफल। अब देखते हैं दूसरा, अगर आपके पास कोई कर्व है, अगर आपको वाई के साथ क्षेत्रफल निकालना, जैसे ये है, तो वाई एक्सिस के साथ क्षेत्रफल निकालोगे तो भैया y की लिमिट लगेगी, ये है y की स्टार्टिंग लिमिट a, y की स्टार्टिंग लिमिट b, तो लिमिट कहाँ से कहाँ सेट हो गई, a से लेके b। अब क्या लगेगा, dy, क्योंकि आपका जो बदलाव हो रहा है वो कहाँ हो रहा है, y एक्सिस में, तो dy लगेगा। और यहाँ पर क्या चाहिए आपको, यहाँ पर फंक्शन ऑफ y चाहिए, तो मतलब आपको यहाँ पर फंक्शन ऑफ y मेंटेन करना पड़ेगा। तो एफ वाई कैसे निकलेगा, मान लीजिए आपके पास y is equal to F x है, तो आप क्या लिखेंगे, अगर y x का फंक्शन है तो x किसका फंक्शन बनेगा, y का। ओके, X को आपको y की फॉर्म में लिखना पड़ेगा, तो a से लेकर के b और यहाँ पर आ जाएगा x dy, क्योंकि x क्या होगा, x होगा y का फंक्शन। X क्या होगा, y का फंक्शन। अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो चलिए मैं थोड़ी सी मदद कर देता हूं आपकी। देखिए मान लीजिए आपके पास कोई कर्व है x square plus y square equal to four, तो दो चीज़ें हैं, आप या तो y निकाल लो, अगर आप y निकालोगे तो x की फॉर्म में निकलेगा, तो y स्क्वायर इक्वल टू कितना हो गया, फोर माइनस एक्स स्क्वायर, तो y is equal to under root four minus x square, ये हो गया। तो y किसकी फॉर्म में आ गया, x की फॉर्म में आ गया। दूसरी बात यह है कि अगर आप x निकाल लो यहाँ से तो वो y की फॉर्म में आ जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे y कितना आया है, y is equal to आया है under root four minus x square, मतलब y जो है किसका फंक्शन है, x का। और अगर आप यहाँ से x निकाल लो तो x स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा, फोर माइनस वाई स्क्वायर, तो x इक्वल टू हो जाएगा under root four minus y square, मतलब x is the function of y। तो x किसका फंक्शन है, y का। तो जो जैसी जरूरत पड़े आपको वहां पे इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो देखिए पहला रूल क्या हो गया आपके पास, y dx करोगे एफ एक्स डी एक्स। अगर आप दूसरा रूल की बात की जाए, अगर आपको एरिया निकालना है किसके साथ, किसी फंक्शन का एफ वाई का, है ना, बाउंडेड कहाँ से कहाँ तक है, सी से लेके डी तक बाउंडेड है, तो इसका एरिया कितना हो जाएगा, five y d y bounded हो गया। तीसरा एरिया जो होता है दो कर्व के बीच का एरिया, तीसरा जो एरिया होता है वो क्या होता है, दो कर्व के बीच का एरिया। देखिए यहाँ पे दो कर्व है, एक है y equal to f x और एक है y equal to g x. आपको मैं समझा देता हूँ, देखिए कैसे। मान लीजिए ये पहला कर्व है जिसका नाम है y is equal to f x, और ये दूसरा कर्व है जिसका नाम है y equal to g x, ठीक है ना। आपको निकालना है ये वाला एरिया, इसके बीच का एरिया। तो आप क्या करिए, देखिए ये कट पॉइंट है, तो कर्व कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, ए से लेकर के बी तक, ए से लेकर के बी तक। अब आप एक काम करिए कि आप, क्योंकि ये ऊपर वाला है एफ एक्स, तो ऊपर वाले का पूरा एरिया निकालो, कहाँ से कहाँ तक, ए से लेके बी तक। ऊपर वाले का ए से ले तक बी तक कैसे आएगा एरिया। अभी नीचे वाले को आप भूल जाओ, चलो मैं नीचे वाले को अगर भुला देता हूँ आपको, तो ये देखो ये नीचे वाले को अपन ने भुला दिया, ठीक है ना। तो ऊपर वाले का पूरा एरिया कितना आएगा ए से लेके बी तक, ये देखो इतना आएगा, ये मैंने शेड कर दिया, ये आएगा दोस्तों ए से लेके बी तक का क्षेत्रफल पूरा ये आएगा, ये तो पढ़ चुके हो आप। अब फिर क्या है, फिर आपको ए से लेके बी तक दूसरा वाला कर्व, तो मैं दूसरा वाला कर्व भी बना देता हूँ, ये लो रेड कलर से बना रहा हूँ, ये ये लो, ये दूसरा वाला कर्व है। दूसरे वाले कर्व का नाम क्या है, y बराबर जी एक्स। अब दूसरे वाले कर्व का एरिया कितना आएगा, ये नीचे से आएगा, क्योंकि भाई एक्स अक्ष के साथ घेरा हुआ क्षेत्रफल ये होता है। अगर आप बड़े वाले क्षेत्रफल में से नीचे वाले क्षेत्रफल को माइनस कर दें, देखो ऊपर वाला एरिया हरा वाला है, पूरा हरा, और नीचे वाला एरिया कौन सा है, लाल वाला। तो आपने क्या करना है, देखो एरिया बराबर एफ एक्स का इंटीग्रेशन ए से लेके बी तक माइनस जी एक्स का, इसको एक एक लाइन में लिखो, ए से लेकर के बी तक एफ एक्स माइनस ए से लेके बी तक जी एक्स। अगर आप इसको माइनस कर दोगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, आपके पास आ जाएगा ए से लेके बी तक का एरिया। ग्राफ में देखो कैसे मैं माइनस करता हूँ ग्राफ में, बट प्रॉब्लम ये है कि यदि मैं माइनस करूँगा तो ये पूरी की पूरी लाइन माइनस हो जाएगी, क्योंकि वन स्ट्रोक में वो खींची गई थी। ओके, तो थोड़ा सा मेरे को यहाँ पे आपको ऐसे ही समझाना पड़ेगा कि यदि मैं ऊपर वाले ग्रीन वाले में से, ऊपर मैं यदि ग्रीन वाले में से रेड वाले को अगर मैं माइनस कर देता हूँ, देखो ये ग्रीन वाला है ऊपर वाला, ओके, ये ऊपर का कौन सा वाला एरिया है, ग्रीन वाला है। ओके, ये देखिए ये ग्रीन पार्ट है पूरा का पूरा नीचे तक गया है। ओके, और अगर मैं ग्रीन पार्ट में से नीचे वाले रेड पार्ट को मैं रेड के एरिया को माइनस कर दूंगा तो मेरे पास केवल ये एरिया बचेगा। अब मैं इसको माइनस करके दिखाता हूँ, ये देखिए, हम्म, ये देखिए ये मैंने माइनस कर दिया है। तो जैसे मैंने माइनस किया है तो क्या बचा है मेरे पास, बीच वाला एरिया। तो अब बिल्कुल हमारे कंसेप्ट क्लियर हो चुके हैं कि ऊपर वाले में से नीचे वाले को माइनस कर दोगे तो आपके पास रिक्वायर्ड एरिया आ जाएगा। अगला कंसेप्ट देखते हैं। अगला कंसेप्ट ये है F x greater than g x A to C and f x less than g x C to B. Yes, बहुत इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पे। देखिए दो कर्व हैं, ये दो कर्व हैं, ये नई चीज़ आपको सीखने को मिल रही है। ये क्या कह रहा है, इसका कह रहा है कि कुछ समय तक अगर एफ एक्स आगे है और कुछ समय तक जी एक्स आगे है, उसके बाद एफ एक्स हो गया है नीचे और जी एक्स हो गया है ऊपर, तो ये एरिया का फॉर्मूला ये लगेगा। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जब इसके क्वेश्चंस आएंगे तब आपको मैं बेटर क्लियर कर पाऊंगा। यहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल है। ओके, तो तीन पार्ट तो आपके ऊपर के क्लियर हो गए हैं, बट ये पार्ट थोड़ा सा देखिए इसमें क्या कह रहा है। इसके में कह रहा है कि कुछ देर तक जो है एफ एक्स बड़ा है और कुछ देर तक के बाद कौन बड़ा हो गया है, जी एक्स बड़ा हो गया है। तो जब तक एफ एक्स बनेगा, ए से लेके सी तक एफ एक्स बड़ा है तो रूल लगेगा ए से लेके C f x minus g x, और फिर सी से लेके B g x minus f x. चलो अब क्वेश्चन पे आते हैं, बड़े आराम से समझ में आएगा। अब जो क्वेश्चंस आपके सामने यहाँ पे दिए हैं, मैंने पीडीएफ आपको शेयर कर दिया है स्कूल ग्रुप पे, आपको एक एक क्वेश्चन मेरे को करके दिखाना है। बड़ी जिम्मेदारी के साथ मैं सारे क्वेश्चन आपसे करवाऊंगा और फिर मैं चेक भी करूंगा आपके क्वेश्चंस। चलिए आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं बच्चों कि आपको इस चैप्टर में ग्राफ बनाना आना चाहिए। अगर आपके जो पुराने जो आप पढ़ करके आए हो, parabola, sine x, cos x, tan x, hyperbola, अतिपरवलय, दीर्घवृत्त, आपको इन सब के डायग्राम बनाने आने चाहिए। अगर आपको इन सब के डायग्राम बनाने नहीं आते हैं तो आप इनके डायग्राम सीख लीजिए। भाई बोर्ड लेवल पे तो चलो कुछ कर लोगे, मगर हायर लेवल पे आप कुछ नहीं कर पाओगे। अगर इसके आपको डायग्राम बनाने नहीं आते हैं बच्चों तो इसके डायग्राम बनाना आप सीख लो। चलो भाई आते हैं, देखिए पहला क्वेश्चन कह रहा find the area of the curve y equal to sine x between zero to pi. So simple, देखो भाई साहब जीरो से लेके पाई तक का आपको क्या चाहिए है, क्षेत्रफल चाहिए है। तो ये कर्व अपने पास जीरो से लेके पाई तक यूं जाता है।
हर बच्चे को पता है ज़ीरो से लेके पाई तक का, ओके। तो इसका आपको क्या चाहिए है, एरिया चाहिए। तो सो सिंपल, अपने पास फंक्शन किसका है, साइन एक्स है, मतलब एक्स का फंक्शन है। तो लियो भाई साहब यहाँ पे लगेगा साइन एक्स और क्या लगेगा, जीरो से लेके पाई, ओके। तो जीरो टू पाई इंटीग्रेट कर दो, आंसर कितना आ गया, दो स्क्वायर यूनिट। अब इसकी शॉर्ट ट्रिक बताऊं मैं बच्चों आपको, जो साइन एक्स का एक लोब होता है इसको बोलते हैं लोब, एल ओ बी ई। एक लोब में आधे लोब का एरिया कितना होता है, आधे लोब का एरिया होता है वन, और आधे का कितना होगा, टू, ओके। तो वन प्लस वन मतलब इधर का भी वन इधर का भी वन, तो टोटल एरिया कितना हो जाएगा, टू। टोटल एरिया कितना हो जाएगा, टू। तो यदि कोई आपसे कहे, चलो मैं अगला क्वेश्चन आपको देता हूँ, समझाता हूँ इसका शॉर्ट ट्रिक का फ़ायदा क्या है। कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आप बैठे हुए हैं और आपके पास आ गया कि बताइए ये, ये और ये, मतलब ये क्या है भाई साहब, ये है पाई बाई टू, ये है पाई और यहाँ है टू पाई, और आपको बोला गया है इंटीग्रेशन, सॉरी ये टू पाई होगा, ये फोर पाई होगा, ये जीरो से लेके ये होता है पाई, ये टू पाई, ये थ्री पाई, ये फोर पाई। आपको इंटीग्रेशन आ गया साइन एक्स जीरो से लेके फोर पाई, आंसर पूछा गया है कितना होगा इसका एरिया कितना होगा। तो देखो भाई साहब एक लोब का एरिया होता है दो, अपने पास टोटल कितने हैं चार, तो शॉर्ट ट्रिक कितनी बनेगी डायरेक्टली आठ। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
हाँ भाई यहाँ पर देखिए एक लोब है, एक लोब का एरिया दो है, टोटल कितने लोब्स बन रहे हैं यहाँ पे, चार लोब्स बन रहे हैं, तो चार लोब का एरिया कितना होगा, आठ होगा। छत्रपाल क्लियर हो रहा है?
Yes sir.
ओके <clears throat> तो इस तरीके से आपने एरिया निकाल लिया है। ओके
Sir cos के ग्राफ भी में यही होगा।
बिल्कुल कॉस के ग्राफ में भी यही लगेगा, कॉस का ग्राफ भी बिल्कुल इसी रूल को फॉलो करता है। कॉस का ग्राफ देखिए, अगर मैं बोलूं कॉस का ग्राफ जीरो से लेके पाई बाई टू, जीरो से लेके पाई बाई टू, बताओ कृष्णकांत क्या होगा एरिया इतने का?
एक।
बिल्कुल सही, इसका एरिया जो होगा वन स्क्वायर यूनिट होगा, क्योंकि भाई साहब ये आधा लोब है, और अगर आप इधर से पूछते तो इसका एरिया कितना आता, दो, है ना। और बाकी आपको मेथड लगानी है बोर्ड्स में, कॉम्पिटेटिव के लिए इसका एरिया कितना होता है, वन, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, हाँ जी कह रहा देखिए find the area of the region bounded by the curve A Y A Y square equal to x cube. लियो भाई, अब a y square equal to x cube, problem क्या है, ना तो वाई का पता ना तो एक्स का पता है, और वाई एक्सिस की लिमिट दी गई है कहाँ, वाई इक्वल टू ए से लेके y इक्वल टू टू ए तक। मतलब आपके पास जो कर्व है इसमें लिमिट y की दी गई है, लिमिट किसकी दी गई है, y की दी गई है, तो आपके पास जो फंक्शन होना चाहिए वो भी किसका होना चाहिए, y का फंक्शन होना चाहिए। ओके, तो यहाँ पर आपको x की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, क्योंकि y की लिमिट है तो फंक्शन y का होना चाहिए। तो कैसे सॉल्व करेंगे देखो इसको, आपके पास जो है रिलेशनशिप क्या दी गई है, रिलेशनशिप आपके पास दी गई है x cube equal to a y square, तो x इक्वल टू हो जाएगा ए वाई स्क्वायर की पावर वन बाई थ्री, मतलब ए वाई की पावर टू बाई थ्री, ये आ गया है, ये x आ गया है। तो हमारे पास क्या रूल होता है, हमारे पास ये x आ चुका है और x किसका है, y का फंक्शन है। So x equal to function of y. तो रूल हमारे पास क्या होता है, integration f y d y, और y की लिमिट कहाँ से कहाँ चल रही है, a से लेके टू ए तक। तो a से लेके टू ए तक आप वैल्यू पुट कर दीजिए, ये आपका आंसर आ जाएगा। बोलिए क्लियर है, देख लीजिए एक बार, समझ में आ रहा है, स्क्रीनशॉट ले लो, बोलो क्लियर है, बन जाएगा ना?
यस।
ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number three. Find the area of the region bounded by the parabola y square equal to two x and straight line y equal to x minus four. ये देखिए भाई साहब, अब ये क्वेश्चन में जो है, अब आप कहेंगे सर इसको कैसे करें, क्योंकि हमें पैराबोला और लाइन में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। चलो मैं इसकी डायग्राम आपको बनाने में हेल्प कर देता हूँ, तो आपके लिए ये ईजी हो जाएगा। आपके पास पैराबोला दिया गया है, एरिया फाइंड करना है, y square equal to two x, ठीक है ना, y square equal to two x आपके पास पैराबोला दिया गया है। आइए तो सबसे पहले आप एक पैराबोला बना लीजिए, ये लीजिए परवल है आपने बना लिया y square equal to two x. दूसरी लाइन क्या है, x minus y equal to four, okay. तो बेस्ट तरीका क्या होता है, इंटरसेप्ट फॉर्म कर लो, x अपॉन फोर नीचे ले आओ, minus y upon four equal to one, यानी x upon four plus y upon minus four equal to one. मतलब ये लाइन x में चार का अंतःखंड काट रही है और y में कितने का काट रही है, माइनस चार का। ये लो, तो कुछ मिला दो ऐसा, ये इस तरीके से ये लाइन जाएगी यूँ और ये काटेगी, ठीक है ना, ये इस तरीके से ये लाइन जा रही है, ये बन गई अपनी लाइन। अब आपको क्या कह रहा है, find the area of the region bounded by, दोनों के बीच का क्षेत्रफल आपको निकालना है, दोनों के बीच का क्षेत्रफल, ठीक है। ये देखिए, ये आपको एरिया अंदर का निकालना है, अंदर का एरिया पूरा का पूरा, ये पूरा का पूरा आपको अंदर का एरिया निकालना है, ठीक है ना। अब सोचिए कि जरा इसके अंदर का एरिया हम कैसे निकाल पाएँगे, इसके अंदर का एरिया जो है हम कैसे निकाल पाएँगे, ये आपको सोचना है, ठीक है ना। अब x में इंटीग्रेट करो, y में इंटीग्रेट करो, ये आपको सोचना है कि आपको किस तरीके से इंटीग्रेट करना है। अब देखिए ये दो कर्व के बीच का एरिया है, यहाँ जो एरिया है ये दो कर्व के बीच का एरिया है। अब मैं आपको सरल तरीका बताता हूँ इसको, इसका एरिया फाइंड करने का। बोलो डायग्राम क्लियर है बच्चों?
Yes sir.
ओके, देखिए एक कट पॉइंट यहाँ पे है और एक कट पॉइंट यहाँ पे है, ठीक है ना। एक कट पॉइंट आपका यहाँ पे है, एक कट पॉइंट आपका यहाँ पे है। यदि यहाँ से इस एक्सेस पर परपेंडिकुलर डालोगे और इस एक्सेस पर परपेंडिकुलर डालोगे, ये देखो, तो दो वैल्यू आपको पहले, सबसे पहले किसकी चाहिए है, y की। किसकी चाहिए, y की, क्योंकि हम एरिया जो है y में हम फॉर्म करने में इंटरेस्टेड हैं। हमारा जो एरिया है वो y की मदद से जल्दी आएगा। कैसे आएगा ये भी देख लो भाई, यहाँ से लेकर के यहाँ तक लाइन का शेडेड एरिया कितना होगा, पूरा पूरा होगा।
और यहाँ से लेकर के यहाँ तक पैराबोला का शेडेड एरिया कितना होगा? ये होगा, ये पैराबोला का शेडेड एरिया है क्योंकि पैराबोला ऐसे गया है। बोलो दिखा कि नहीं दिखा?
Yes sir.
अगर लाइन के टोटल शेडेड एरिया में से पैराबोला का ये नीचे वाला एरिया अगर आप माइनस कर दोगे तो केवल अंदर के लाइन का शेडेड एरिया बच जाएगा। बताइए बचेगा कि नहीं बचेगा अंदर का?
Yes sir.
हम्म, तो कुल मिला के आपको सबसे पहले y की लिमिट चाहिए है कि y कहाँ से कहाँ तक बदल रहा है। Y यहाँ से लेके यहाँ तक बदल रहा है, तो आपको y की लिमिट चाहिए है, है ना। कैसे सॉल्व करेंगे देखिए। ओके चलिए देखिए किस तरीके से सॉल्व करता है। आइए, तो <clears throat> अब सबसे पहले हमें देखो y की वैल्यूज़ चाहिए है, तो y की वैल्यूज़ हम कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ पर इस पॉइंट पर लाइन और पैराबोला दोनों भिड़ रहे हैं, मतलब दोनों के y सेम होंगे। तो आइए अपन जो है दोनों को भिड़ा देते हैं यहाँ पे। तो लाइन का इक्वेशन क्या है, x minus y equal to four, और पैराबोला का इक्वेशन क्या है, y square equal to two x. तो y square equal to two और x की जगह पुट कर दो फोर प्लस वाई, क्योंकि यहाँ से x इक्वल टू कितना आएगा, four plus y, four plus y. तो y स्क्वायर इक्वल टू हो गया एट प्लस टू वाई, तो y square minus two y minus eight equal to zero. तो y square minus four y plus two y minus eight equal to zero, y common, y minus four plus two common, y minus four equal to zero. Solve करने पर कितना आया, y equal to minus two and y equals to four. Four मतलब एक जगह y की वैल्यू माइनस टू है, तो यहाँ पर y की वैल्यू कितनी आई, माइनस टू, और यहाँ पर y की वैल्यू कितनी आई, फोर। तो आपको बहुत आसान काम हो चुका है। अब माइनस टू से लेकर के फोर तक लाइन का y, माइनस माइनस टू से लेकर के फोर तक पैराबोला का फंक्शन y के टर्म्स में। ओके, तो अब इसको कैसे सॉल्व करना है देखिए, हम स्क्रीन पे आते हैं। हाँ जी देखिए, तो माइनस टू से लेकर के फोर हमारी लिमिट आ चुकी है, ये माइनस टू है और ये कितना है, प्लस फोर। माइनस टू से लेकर के फोर तक लाइन का एरिया, माइनस माइनस टू से फोर तक पैराबोला का एरिया। करता हूं इसको मैं सॉल्व यहाँ पे। माइनस टू से लेकर के फोर तक एफ वाई का का लाइन का, माइनस माइनस टू से फोर तक एफ वाई किसका, पैराबोला का।
जी हाँ, माइनस टू से लेके एफ वाई लाइन का और माइनस टू से लेके फोर तक पैराबोला का। तो माइनस टू से लेकर के फोर तक देखिए जो लाइन का वाई लिखोगे आप कैसे लिखोगे, लाइन का वाई फंक्शन ऑफ वाई, तो फंक्शन ऑफ वाई कब मिलेगा, जब आप एक्स को किनारे कर लो। तो x minus y equal to कितना था, फोर था, तो x इक्वल टू कितना हो जाएगा, फोर प्लस वाई। ये लीजिए, तो फंक्शन ऑफ वाई कितना बन गया, फोर प्लस वाई। तो यहाँ पर पुट कर दीजिए, कितना हो जाएगा, फोर प्लस वाई और क्या होगा, d y minus minus two से लेकर के फोर, पैराबोला का वाई लिखना है क्योंकि पैराबोला माइनस हो रहा है, ये पीछे है पैराबोला। ओके, तो पैराबोला अपने पास क्या था, y square equal to two x, तो x इक्वल टू कितना हो जाएगा, वाई स्क्वायर बाई टू। ये लीजिए, तो x इक्वल टू हो गया वाई स्क्वायर बाई टू का डी एक्स। तो अब इसको आप हल कर लीजिए, बताओ बच्चों हल कर लोगे, देखो डायरेक्टली फोर प्लस वाई और माइनस इतना है ना।
Yes sir.
देखो जब हम लोग ज़्यादा क्वेश्चंस करते हैं ना तो कैलकुलेशन आप लोग को संभालना पड़ेगा, नहीं तो कंसेप्ट से अपन वंचित हो जाएँगे। इसलिए क्वेश्चन कैलकुलेशन पे आप लोग काम कीजिए, मेरे को कंसेप्ट पर काम करने दीजिए। ये हो गया, तो आंसर कितना हो गया, 18 यूनिट। इसका सॉल्व करके आंसर आ गया। तो क्वेश्चन नंबर वन हो गया, क्वेश्चन नंबर टू हो गया। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री भी हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है find the area of the region bounded by the parabola y square equal to six x and x square equal to four y. तो देखो भैया दो पैराबोला दिए गए हैं, एक दिया गया है y square equal to six x, तो y square equal to six x में एक्स की पावर वन है, तो जिस तरफ पावर वन होती है उस तरफ पैराबोला खुलता है। तो ये खुल गया एक्स की तरफ, और इस पैराबोला का नाम क्या है, इस पैराबोला का नाम है y square equal to six x. और दूसरा पैराबोला क्या है, x square equal to six y, तो ये खुल गया कहाँ की तरफ, ऊपर की तरफ, तो इसका नाम है x square equal to six y. ये कह रहा है दोनों के बीच का एरिया निकालना है, दोनों के बीच का क्या निकालना है, एरिया निकालना है, ठीक है ना। तो कैसे निकालेंगे इसके बीच का एरिया, सबसे पहले ये कट पॉइंट निकाल लो। ये कट पॉइंट आ गया अपना, कट पॉइंट कितना आया, सिक्स कॉमा सिक्स, मतलब एक्स में ये पॉइंट कितना बना, छः बना। अब जीरो से लेके छः तक, जीरो से लेकर के छः तक ऊपर वाला एरिया शेड हो रहा है। ओके, कैसे शेड होगा, मैं अलग कलर से ड्रॉ करके आपको दिखाता हूं। देखिए जीरो से लेके छः तक ये जो ऊपर वाला पैराबोला है वो कितना एरिया ड्रॉ करेगा, इतना। तो जीरो से लेके छः तक ऊपर वाला पैराबोला क्या बनेगा एरिया भाई साहब, ऊपर वाले का एरिया बनेगा जीरो से लेकर के छः तक, y की जगह कितना आएगा, रूट सिक्स एक्स, और यहाँ पे डी एक्स, क्योंकि y की जगह आएगा रूट सिक्स एक्स, अपन की लिमिट x की है। और फिर नीचे वाले पैराबोला का एरिया अपन को माइनस करना है, तो नीचे वाला पैराबोला देखिए ये है, इसका एरिया कितना होगा? ये। और अगर आप ऊपर वाले में से नीचे वाले पैराबोला का एरिया माइनस कर देंगे तो जैसे ऊपर वाला जा रहा था यूँ और नीचे वाला जा रहा था यूँ, तो ये एरिया बस आपके पास बचेगा। समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा? यस और नो बोलना पड़ेगा।
Yes sir.
हाँ छत्रपाल सो गए क्या? तो ऊपर वाले एरिया में से अगर आप नीचे वाले एरिया को माइनस कर देंगे तो ये एरिया आपके पास में बच जाएगा। कहाँ चले जाते हो छत्रपाल?
सर वो बैक हो गया था नेटवर्क प्रॉब्लम।
अच्छा ठीक है, अभी क्लियर है, समझ में आया?
Yes sir.
तो देखिए क्या करना आपको, ऊपर वाले एरिया में से नीचे वाले एरिया को माइनस करना है। तो ऊपर वाले एरिया का वाई क्या बनेगा? अंडर रूट सिक्स एक्स। नीचे वाले एरिया का वाई क्या बनेगा? एक्स स्क्वायर माइनस सिक्स। दोनों को सॉल्व कर दीजिए। बोलो समझ में आ गया? कर लोगे? किसी पॉइंट पे दिक्कत है क्या?
No sir, कर लेंगे।
ओके चलिए अगला क्वेश्चन बहुत अच्छा है। ये जो क्वेश्चन है ये गुड क्वेश्चन है, ठीक है ना, क्योंकि नॉर्मल क्वेश्चन नहीं। कह रहा find the area enclose by the curve y x equal to three cos t y equal to two sine t. बच्चों ने क्वेश्चन को देखा, घूम गए बच्चे, हे भगवान ये तो टी के टर्म्स में हम क्या कर लेंगे। तो भैया ये आपको पैरामीट्रिक फॉर्म दिया गया है। सबसे पहले आप इसको किस फॉर्म में बदलो, इसको आप जो है अपने कार्टेशियन फॉर्म में बदलो। तो कैसे बदलोगे मैं आपको यहाँ पे दो लाइनों में सिखा देता हूँ, ठीक है ना। देखिए कैसे बदलेंगे। ये आपके पास में x equal to three cos t है, तो कभी भी x इक्वल टू थ्री है तो cos t को अकेला कर लो और y अपॉन टू कर लोगे तो कितना बन जाएगा भाई साहब साइन t। अब इसके बाद लगा दो रामबाण, cos square t plus sine square t equal to कितना हो जाएगा, x बाई थ्री का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर अपॉन नाइन और वाई स्क्वायर अपॉन कितना हो जाएगा फोर, और cos square theta plus sine square theta कितना होता है वन, तो अपने पास आ गया x square upon nine plus y square upon four equal to one. जनाब मतलब ये क्या है, ये तो एलिप्स है, क्योंकि x square upon three square plus y square upon two square, यदि इसको देखा जाए तो ये है x square upon three square plus y square upon two square equal to कितना वन। तो ये आपके पास में मिल गया एलिप्स की फॉर्म का एरिया। अब आपको निकालना है इसका चारों पार्ट का एरिया। तो एक काम करिए, देखिए लिमिट कहाँ जा रही है, जीरो से लेकर के थ्री तक, क्योंकि ये पार्ट कितना है थ्री, तो ये होगा प्लस थ्री कॉमा जीरो और ये वाला पार्ट बनेगा कितना माइनस थ्री कॉमा जीरो। तो लिमिट आपकी जा रही है कितनी, जीरो से लेकर के थ्री तक, ओके। और आपको इस पार्ट का एरिया निकाल लीजिए और इस पार्ट को चार से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो इस पार्ट का एरिया कितना बनेगा देखिए, लिमिट जा रही है जीरो से लेके थ्री, मतलब डी एक्स आएगा और यहाँ पर कितना आएगा एफ एक्स। एफ एक्स किसको बोलते हैं, वाई को बोलते हैं। तो जीरो से लेकर के थ्री वाई डी एक्स और कितना का गुणा कर दो चार का, क्योंकि जो भी हो रहा है चार बार हो रहा है। तो वाई की वैल्यू यहाँ से निकाल लीजिए, वाई की वैल्यू इतनी निकालते बन जाएगी कि नहीं बनेगी, पूछ लो, बोलो बन जाएगी।
Yes sir.
हम्म और y की वैल्यू निकालने के बाद इंटीग्रेशन में तो आप लोग जानते ही हो, फॉर्मूला लग जाएगा a square minus x square का, तो इस तरीके से आंसर आ जाएगा।
Yes.
अब बात करते हैं बच्चों इसकी शॉर्ट ट्रिक की। तो इसकी शॉर्ट ट्रिक ये है कि इसका आंसर हमेशा याद कर लो होता है पाई ए बी।
कोई भी आपके पास में एलिप्स हो उसका एरिया होता है पाई ए बी, तो पाई की जगह पाई, देखो x square upon a square, तो ए की जगह कौन बैठा है तीन और बी की जगह कौन बैठा है दो, तो आंसर इसका कितना होगा सिक्स पाई। ये देखो आंसर मैच कर रहा है, आंसर होगा कितना सिक्स पाई। ओके, ऊपर वाले क्वेश्चन की शॉर्ट ट्रिक बताना मेरे को याद नहीं रहा। ये आपके पास जो क्वेश्चन है ये वाला question y square equal to six x और x square equal to six y, इसकी भी शॉर्ट ट्रिक लिख लीजिए भाई। इसकी शॉर्ट ट्रिक ये है कि पहले वाले में x का गुणांक कितना है छः, उसको रखो, दूसरे वाले में y का गुणांक कितना है छः, उसको भी रखो और divided by three, divided by three. पहले वाले का x का गुणांक, दूसरे वाले का y का गुणांक डिवाइडेड बाई थ्री, तो आंसर कितना आ गया छत्तीस बटे तीन, आंसर होना चाहिए बारह। चलो चेक करते हैं जी बारह है कि नहीं है, ये लो बारह। तो ये थी इसकी शॉर्ट ट्रिक। इन वीडियोस को बार बार देखते रहिएगा, शॉर्ट ट्रिक भूल जाए तो दोबारा याद कर लीजिएगा। चलो जी अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है find the area of the region included between the parabola y square equal to three x plus four and the line. मतलब एक आपके पास पैराबोला है, ओके, अब ये पैराबोला आपको उलझाने के लिए ऐसा लिख दिया है तो हम तो सुलझा लेंगे ना भाई। फोर वाई इक्वल टू कितना हो गया थ्री एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना हो गया थ्री अपॉन फोर वाई। लो ये आ चुका है x square equal to three upon four y, मतलब ये जो पैराबोला है ये इस तरीके से खुलेगा। और दूसरी लाइन आपके पास में क्या है, ये है x three x minus two y plus twelve equal to zero. तो एक काम करते हैं अपन इसको इंटरसेप्ट फॉर्म में लिख लेते हैं अंतःखंड रूप में, तो अपन को अच्छे से इसको सॉल्व कर पाएंगे। तो three x minus two y equal to minus का ट्वेल्व, माइनस का ट्वेल्व डिवाइड कर दो तो एक्स बटे माइनस चार, तीन चौके बारह और दो में छः गए तो प्लस का वाई अपॉन छः बराबर वन। बोलो दिखा कि नहीं दिखा?
Yes sir.
हाँ, मतलब ये जो लाइन है एक्स में काट रही है माइनस चार का, भाई कुल गड़बड़ी हो रही है क्या? Three x minus two y equal to minus twelve, मतलब एक्स अपॉन माइनस फोर सही गया है, और वाई अपॉन प्लस का six equal to one. Line x में माइनस चार और वाई में छः काट रही है। अच्छा हमने परवलय गलत बनाया है जानते हो, इसलिए तो कट नहीं रहा है। परवलय में y की पावर वन है तो परवलय खोलना था ऊपर की तरफ, हमने खोल दिया नीचे की तरफ, तो काय को काटे वो बेचारा। तो चलो परवलय को सही बनाओ तब तो काटेगी लाइन, अपनी लाइन ही नहीं काट रही थी माइनस चार और छः में, देखना भी बनाता हूँ। तो भैया परवलय ये गया ऊपर की तरफ, ये गया ऊपर की तरफ, परवलय चला गया, बहुत बढ़िया। अब जो लाइन है x में माइनस चार पे है, ये देखो x में कितने पे है माइनस चार पे है, और y में कितने पे है छः पे है, तो ये y में हो गया जीरो कॉमा छः और x में कितना हो गया माइनस चार। तो इससे जाने वाली लाइन ये लो भाई साहब, इतने हो गई। अब कह रहा है इसके बीच का एरिया निकालना है, देख रहे हो, बिल्कुल इसके बीच का एरिया निकालना मतलब आपको ये वाला एरिया निकालना है। तो क्या करना पड़ेगा, लाइन का एरिया और माइनस पैराबोला का एरिया। तो लाइन का शेडेड एरिया एक्स एक्सिस के साथ ये रहेगा और पैराबोला का शेडेड एरिया थोड़ा सा ये रहेगा, ठीक है ना। तो चलिए पहले अपन को ये पॉइंट फाइंड करने हैं कि ये पॉइंट क्या है, तभी तो लिमिट पता चलेगी। तो x की वैल्यू अपन को फाइंड करनी है जहां पर लाइन और पैराबोला भिड़ पड़े थे। ये मिटा देता हूं मैं, थोड़ा सा अलग पेज में सॉल्व कर दूंगा, थोड़ा छोटा बना देता हूं तो ईजिली समझ में आ जाएगा। चलो यहाँ पे जगह है। तो अपने पास में एक तो लाइन है और एक पैराबोला है, है ना। तो ये चलो पैराबोला हो गया, ज़्यादा हो गया इस तरफ वाला, ये हो गया। और ये अपने पास में लाइन आ रही है, लाइन कितना काट रही है, एक्स में माइनस फोर वाई में छः। तो ये मान लो एक्स में माइनस फोर है और ये वाई में छः है, ये इस तरीके से। तो हमको कौन से पॉइंट चाहिए, हमको ये और ये चाहिए हैं। तो ये पॉइंट किसके हैं, एक्स के हैं। तो चलो पैराबोला और इसको एक्स के लिए सॉल्व कर लो। तो कैसे सॉल्व करेंगे, फोर वाई इक्वल टू कितना है, थ्री एक्स स्क्वायर है। तो फोर और ऊपर से वाई की वैल्यू निकाल लो। यहाँ से वाई की वैल्यू कितनी आएगी, देखो ध्यान से, three x plus twelve upon two आएगी, three x plus twelve upon two. यहाँ से लाइन से वाई की वैल्यू निकाल के ये आएगी और फोर वाई हो गया equal to three x square. चलो तो चार से ये कट गया दो बार, तो कितना हो गया, दो तिया छः एक्स प्लस चौबीस बराबर तीन एक्स स्क्वायर। थोड़ा सा हल कर लो, तीन से काट दो तो यहाँ पे बन जाएगा कितना एक्स स्क्वायर, और ये हो गया दो एक्स, तीन दोने छः और तीन अट्ठे चौबीस। तो इसको हल कर लेते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स माइनस आठ बराबर जीरो। तो ऐसे दो नमूने मल्टीप्लाई करने पर आठ आए, तो माइनस का चार और प्लस का दो और माइनस का आठ एक्स माइनस का आठ बराबर जीरो। कॉमन ले लो, एक्स कॉमन लिया, एक्स माइनस चार, यहाँ से प्लस दो कॉमन लिया, एक्स माइनस चार इक्वल टू जीरो। तो एक्स इक्वल टू चार आया और एक्स इक्वल टू माइनस दो, तो मिल गए पॉइंट अपन को, एक पॉइंट मिल गया माइनस दो है ये वाला और एक पॉइंट मिल गया चार है ये वाला, ठीक है ना। तो पहला एरिया माइनस दो से चार तक का आपको किसको निकालना है, लाइन का एरिया निकालना है। तो लाइन का एरिया माइनस दो से चार तक का निकाल लीजिए, पूरा पूरा ये आएगा नहीं अंदर। और फिर माइनस दो से लेकर चार तक का किसका एरिया निकालोगे, इस पैराबोला का, जो कि कहाँ से कहाँ तक जाएगा, देखो जो कि जाएगा ये वाला एरिया नीचे वाला, और लियो माइनस कर दो तो भाई देख लो अपन, ये लो माइनस दो से लेके चार तक लाइन का एरिया, ये लाइन छेक रही है एरिया, ये देखो माइनस दो से लेके चार तक, और नीचे कौन छेक रहा है एरिया, पैराबोला, ये देखो। तो लाइन के एरिया में से पैराबोला का इंटरसेप्टेड एरिया अगर आप माइनस कर दोगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा ट्वेंटी सेवन, ठीक है ना, आपके पास इसका आंसर आ जाएगा ट्वेंटी सेवन। एक सेकंड बच्चों, ओके, तो इस तरीके से ये हमारा क्वेश्चन हो गया। यहाँ पे x की हमने लिमिट निकाल ली और इसको माइनस कर देंगे तो हमारे पास फोर से लेके टू में तो क्या लगेगी, एक, एक है फोर एक है टू, मतलब टू से स्टार्ट होगा, माइनस टू आया था, सॉरी यहाँ पे माइनस टू है, x equal to minus two कर लीजिए, x equal to minus two, तो माइनस टू से लेके फोर के बीच में इसका हम एरिया निकालेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन क्या देखिए, find the area of the region bounded by curve x equal to A T square and y equal to two A T. बच्चों फिर से पैरामीट्रिक फॉर्म दे दिया है, और ये किसका पैरामीट्रिक फॉर्म होता है, पैराबोला का, किसका, y square equal to four A x. कैसे निकालोगे, देखो आपके पास यहाँ पे y t की वैल्यू कितनी है, t की वैल्यू देखिए y equal to two A T है आपके पास, y इक्वल टू कितना है टू ए टी, तो t की वैल्यू कितनी हो गई यहाँ से y अपॉन टू ए, और x कितना है, x इक्वल टू है ए टी स्क्वायर, तो a into y upon two A का होल स्क्वायर कर दीजिए। अब इसको होल स्क्वायर करेंगे तो आपके पास इक्वेशन बन जाएगी y square equal to four A x. मतलब ये क्या था, पैराबोला है y square equal to four A x. भाई साहब अब आपको कहाँ से कहाँ तक निकालना है, t इक्वल टू वन से लेकर t इक्वल टू टू तक का एरिया निकालना है। Okay, between coordinate corresponding to t equal to one to t equal to two, तो t equal to one put करके आप x निकालिए। किस में पुट करोगे भाई साहब, इसमें x equal to A T square में, तो x equal to A T square में t इक्वल टू वन डाल दीजिए, तो t इक्वल टू वन पे x इक्वल टू ए आएगा और t इक्वल टू टू पे x इक्वल टू कितना आएगा, फोर ए। तो आपको a से लेके फोर ए तक का एरिया निकालना है। सो सो सिंपल, लिमिट x की है तो यहाँ dx लगेगा, यहाँ पे y लगेगा, और लिमिट वो a से लेके फोर ए, और टू का मल्टीप्लाई इसलिए कर दीजिए क्योंकि जितना एरिया एक्सेस के ऊपर है उतना एरिया एक्सेस के नीचे है, और नीचे क्या रख देंगे y। तो अपने पास y स्क्वायर इक्वल टू कितना आ चुका है, फोर ए एक्स, तो y इक्वल टू कितना आ जाएगा, फोर का root two under root a under root x. तो वैल्यू रख करके इसको सॉल्व कर लेंगे। बताइए कोई प्रॉब्लम इसमें? ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, find the area of the region above x axis included between the parabola y square equal to x and circle. ओहो मजेदार क्वेश्चन है, देखो भाई साहब सर्किल भी है और इसमें पैराबोला भी है। <clears throat> ओके, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आ गया इसके बाद। तो आपके पास इसमें क्या है, सर्किल भी है और चलिए कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं है, हो जाएंगी आज की क्लास में। पूरा चैप्टर आपका मतलब बहुत अच्छे लेवल पे कंप्लीट हो जाएगा। फिर इसके बाद एक प्रैक्टिस रहेगी आपकी, वो प्रैक्टिस आप कंप्लीट कर लीजिएगा। देखिए आपके पास क्या कह रहा है, find the area of the region above the x axis, मतलब पहली चीज एक्स एक्सिस के ऊपर, included between the parabola y square equal to x. लियो भाई साहब, पैराबोला है y square equal to x और दूसरा x square plus y square equal to two a x.
सर्किल है x square plus y square equal to two x. तो पहले सर्किल को बनाना पड़ेगा अपन को, सर्किल को पहचानना पड़ेगा। तो सर्किल को पहचानेंगे, देखिए x square plus y square minus two a x equal to कितना जीरो। तो ये हो जाएगा x square minus two a x plus y minus zero का होल स्क्वायर बराबर कितना जीरो। देखिए यहाँ पर इसको अपन को सेट करना है, तो x square minus two a x है, यहाँ पर हमने प्लस ए स्क्वायर किया, प्लस वाई माइनस जीरो का स्क्वायर तो है ही, इसका हिसाब बराबर करने के लिए इधर भी क्या कर दिया प्लस ए स्क्वायर, और ये बन चुका है x माइनस ए का स्क्वायर प्लस वाई माइनस जीरो का स्क्वायर बराबर कितना ए स्क्वायर। मतलब सर्किल है जिसका सेंटर है ए कॉमा जीरो और रेडियस कितनी है ए। तो एक सर्किल बनाइए जिसका सेंटर है ए कॉमा जीरो, तो ये सर्किल बन गया जिसका सेंटर कितना है ए कॉमा जीरो और रेडियस देखिए इसकी इधर की ए है, तो ये अपना सर्कल बन गया। सेंटर ए कॉमा जीरो और रेडियस ए है, तो इधर भी रेडियस ए, इधर भी रेडियस ए, तो ये किससे जाएगा जीरो कॉमा जीरो से। तो सबसे पहले भाई साहब आपने एक सर्कल बना लिया, ये लीजिए आपने एक सर्कल ड्रॉ कर लिया, मैंने इसी के ऊपर एक सर्कल आपको ड्रॉ करके दे दिया है। ये हो गया सर्कल अपने पास में। अब सर्कल के बाद जो पैराबोला है, पैराबोला बना दीजिए, ओके, पैराबोला बना दीजिए, और ये देखिए पैराबोला आप जो है बना देते हैं। तो ये आपका जो है ये पैराबोला चला गया, ये चला गया आपके पास पैराबोला, ठीक है ना। आपको कौन सा एरिया निकालना है, जो सर्किल और पैराबोला के बीच का है, मतलब आपको ये एरिया चाहिए, ठीक है। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि हमारे पास ये पॉइंट नहीं है क्योंकि कट कर रहे हैं, तो सर्किल और पैराबोला को भिड़ा दीजिए और आपको ये पॉइंट मिल जाएगा। सर्किल और पैराबोला को टच कर दीजिए, आपको ये पॉइंट मिल जाएगा। तो सर्किल का इक्वेशन क्या है, x square plus y square equal to a square, और पैराबोला का इक्वेशन क्या है, y square equal to a x. आइए सॉल्व करते हैं। तो x square plus y square equal to कितना है, टू ए एक्स, और पैराबोला में वाई स्क्वायर की जगह कितना है, ए एक्स, भर दो भाई साहब। तो x square plus a x equal to कितना हो गया, टू ए एक्स। तो x square minus a x equal to कितना, जीरो। तो a cut x, x minus a equal to zero, मतलब एक्स इक्वल टू ए और एक्स इक्वल टू जीरो। मतलब सर्किल दो जगह कट कर रहा है पैराबोला से, एक एक्स इक्वल टू जीरो पे, एक एक्स इक्वल टू ए पे। तो पहला तो कट यहाँ पे करा है जीरो कॉमा जीरो पे, और दूसरा कट करा है यहाँ पे जिसका नाम है zero comma a, sorry a comma zero. तो ए कॉमा जीरो पे कट किया यहाँ पे। तो अब आपको क्या करना है, ए से लेके जीरो तक ऊपर कौन जाएगा, सर्किल, और नीचे जाएगा पैराबोला। तो ए से लेके जीरो तक ऊपर सर्किल का वाई और ए से लेके जीरो तक किसका वाई, पैराबोला का। तो सर्कल का वाई ये है, पैराबोला का वाई ये है, ओके। तो अब दोनों को आपको अलग अलग सॉल्व करना है। तो पहला वाला क्या बनेगा पार्ट आपके पास, जीरो से लेकर के a under root two a x minus x का स्क्वायर। लियो भाई टेढ़ी खीर कैसे सॉल्व किया जाए, okay. Two a x minus x square को कैसे सॉल्व किया जाए, है ना। अब इसको कैसे सॉल्व करते हैं, देखिए two a x minus x square को, यहाँ पर ये इंटीग्रेशन आपके लिए नया है, जीरो से लेकर के a two a x minus x square. यदि आप x की जगह two a sine square theta put करते हैं, ठीक है ना, तो अगर आप x की जगह क्या पुट करते हैं, two a sine square theta, x की जगह यदि आप two a sine square theta put कर देते हैं, ये लिखा हुआ है x equal to two a sine square theta, तो मैं इसको दो पार्ट में बांट लेता हूँ थोड़ा सा और हल करवा देता हूँ तो आपको सही रहेगा। देखिए हम्म, तो क्या है भाई, पहला पार्ट है, पहला पार्ट है हमारे पास जीरो से लेके a under root two a x minus का एक्स का स्क्वायर, और जीरो से लेके ए है। दूसरा है अंडर रूट ए एक्स और जीरो से लेके ए। तो दूसरा वाला पार्ट तो एकदम आसान से आप कर लेंगे, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस वाले पार्ट को करने के दो तरीके हैं, या तो इसको आप कंप्लीटिंग द स्क्वायर बना लें या तो सब्सटीट्यूट कर लें। कंप्लीटिंग द स्क्वायर मतलब पूर्ण वर्ग विधि कर लें, तो मेरे ख्याल से पूर्ण वर्ग विधि आप लोग को आती है तो वो ज़्यादा आसान है। तो क्या करो, माइनस साइन कॉमन ले लो, तो ये क्या हो जाएगा अपने पास एक्स स्क्वायर हो जाएगा और माइनस टू ए एक्स हो जाएगा। क्या करना है देखो भाई साहब, इसको बनाने के लिए हमको क्या जोड़ना पड़ेगा, ए का स्क्वायर ऐड करना पड़ेगा और ए का स्क्वायर माइनस करना पड़ेगा। ये लो, तो यहाँ से यहाँ तक क्या बन गया, यहाँ से यहाँ तक बन गया x माइनस ए का होल स्क्वायर। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, अंडर रूट जीरो से लेके ए रूट के अंदर minus of x minus a का होल स्क्वायर ब्रैकेट लगा के, और ये क्या है माइनस ए स्क्वायर है। तो जीरो से लेकर के ए अंडर रूट के अंदर कितना आ जाएगा, माइनस का मल्टीप्लाई कर दो तो कितना हो जाएगा ए स्क्वायर और माइनस एक्स माइनस ए का होल स्क्वायर। लो बहुत आसान हो गया। अब आप एक्स माइनस ए को टी ले लीजिए, एक्स माइनस ए बराबर टी, तो d t by d x equal to कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। लिमिट पुट कर दीजिए, जिस समय एक्स की वैल्यू जीरो तो टी की वैल्यू माइनस ए, और जिस समय एक्स की वैल्यू ए तो टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी जीरो। तो माइनस ए से लेकर के जीरो की लिमिट बन जाएगी। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए, और यदि सब्सटीट्यूशन पुट करना हो तो सब्सटीट्यूशन में x equal to two a sine square theta कर दीजिए, जो कि बहुत मुश्किल है समझना, जिसको थोड़ा सा याद करना प्रॉब्लम है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। नाइन के बाद इसके बाद ऑब्जेक्टिव हमारे शुरू हैं, ऑब्जेक्टिव करेंगे हम, ठीक है। <clears throat> देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, find the area of the minor segment of the circle x square plus y square equal to a r a square cut off by line x equal to a by two. मतलब आपके पास एक सर्किल है और ये लाइन है हमारे पास x equal to a by two, x equal to a by two. देखो भाई साहब, यहाँ पे इसकी टोटल रेडियस कितनी है, ए है, और ये बीचों बीच में से काट रहा है, ए बाई टू बीच में होगा। क्यों? क्योंकि इस सर्कल का सेंटर क्या है, जीरो कॉमा जीरो, ये जीरो कॉमा जीरो है, ए बाई टू बिल्कुल बीचों में से जाएगा। अब क्या रहा, माइनर सेगमेंट, माइनर मतलब छोटा, तो दो हिस्से बन रहे हैं, तो कौन सा हिस्सा निकालोगे आप, ये हिस्सा निकालोगे। ओके, तो कैसे सॉल्व करोगे, सबसे पहले अपन को ये कट पॉइंट चाहिए है यहाँ तक का। तो भाई साहब ये अपना कट पॉइंट क्या मिल जाएगा, देखिए x equal to a by two है, तो यहाँ पे x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ए बाई टू, ठीक है ना। तो लिमिट कहाँ से कहाँ तक चलेगी, लिमिट चलेगी ए बाई टू से लेकर के ए तक, और यहाँ दो का गुणा कर दो और सर्किल का y पुट कर दीजिए, तो y dx। चेक कर लेते हैं एक बार आंसर अपना, ये देखिए बिल्कुल सही है। टू टाइम्स, टू टाइम्स इसलिए क्योंकि ऊपर भी है नीचे भी है। ओके, ये देखिए टू टाइम्स ऊपर भी है नीचे भी है। लिमिट ए बाई टू से लेकर के कहाँ तक, ए तक, ए बाई टू से लेकर के कहाँ तक, ए तक, और ये सर्किल का y, तो सर्किल का y क्या हो जाएगा, under root a square minus x square, और यहाँ पे dx। तो इसको अब आप सॉल्व कर ही लेंगे। Okay, a by two a square minus x square, a by two से लेके ए तक का आंसर ये आ जाएगा, ठीक है ना। चलिए अब अगला क्वेश्चन क्या है, the area enclose by the circle x square plus y square equal to two. भाई साहब अगर आप इसको सब्जेक्टिव में करेंगे तो ऐसे आंसर आएगा, और यदि ऑब्जेक्टिव में करेंगे तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, x square plus y square equal to, इसको लिख सकता हूँ मैं रूट टू का स्क्वायर, तो एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, तो पाई इंटू आर स्क्वायर की वैल्यू हो गई टू, तो आंसर कितना हो गया टू पाई, तो आंसर हो गया कितना two pi. Area of the ellipse मैंने शॉर्ट ट्रिक बताई है, इसका एरिया डायरेक्टली होता है पाई ए बी, तो आंसर इसका कितना होगा बी। देन इसके बाद है एरिया है y equal to x square and y equal to sixteen. एक आपके पास है parabola y equal to x square, कैसा जाएगा, ये जाएगा, और y equal to sixteen,
पैराबोला ऊपर की ओर बोलेगा।
thank you बेटा बिल्कुल सही बोल रहे हो, क्योंकि x की पावर में है ना तो पैराबोला ऊपर के में जाएगा, तो y equal to x square या x square equal to y, और y equal to sixteen मतलब यहाँ तक की लाइन, ठीक है। तो क्या कर देंगे अपने पास में, हमको यहाँ से y इक्वल टू सिक्सटीन तक का एरिया निकालना है। हम्म। तो इसका बेटर तरीका ये है कि आप इसको y में इंटीग्रेट करो, तो जीरो से लेके सिक्सटीन तक इंटीग्रेट कर लो, क्योंकि यहाँ पे y की वैल्यू कितनी है सोलह, तो जीरो से लेकर के सिक्सटीन तक इंटीग्रेट कर दीजिए x के फंक्शन को, x मतलब कि रूट वाई और डी वाई, इसको इंटीग्रेट कर लो, ये एरिया आ जाएगा, और क्या कर दो, डबल कर दो, तो इस तरीके से आंसर आ जाएगा, ठीक है ना।
चलिए अगला क्वेश्चन भी बहुत ईजी है, x equal to Y square मतलब इधर की तरफ खुलेगा। Okay, x equal to Y square है, सिंगल पावर x में है। Find the area of the region bounded by the curve x equal to y square and the line y equal to three and y equal to four. Low y equal to three और y equal to four के बीच का मतलब यहाँ पे थ्री होगी और यहाँ पे फोर होगी, आपको इसके बीच का एरिया निकालना है, यहाँ का एरिया निकालना है, ठीक है ना। तो ये आपका होमवर्क है। अगली क्लास में मैं आपका पूरा पूरा होमवर्क चेक करूंगा। Example number fourteen, the area of the region bounded by the curve y equal to x square plus x और x equal to two, x equal to five. तो ये तो बहुत ही सिंपल है भाई, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स है और लिमिट कहाँ से कहाँ तक जा रही है, दो से लेके पाँच तक। तो इसको हल कर दीजिए, इसमें तो कुछ भी नहीं है। ओके, देन इसके बाद कंप्लीट ये एक्सरसाइज आपका पूरा का पूरा आपके लिए होमवर्क है, इसको पूरा का पूरा आप करके लेके आइए। अगर आप नेक्स्ट क्लास में ही इस पूरी पूरी एक्सरसाइज को करके दिखाते हैं तो मैं आपको इसको पूरा कंप्लीट करा दूंगा। और ये आपके लिए JEE में से क्वेश्चन इसमें से आएगा, एनडीए का पूरा का पूरा मतलब क्वेश्चन इससे बाहर नहीं हो सकता। जो एनडीए का पेपर 90% बनता है वो एग्जाम्पलर के प्रॉब्लम से आता है। ये जो बुक मैं आपको करवा रहा हूँ, एनडीए बिल्कुल इसी में से पेपर पूरा पूरा उठाती है। तो आपके सामने बहुत अच्छा मौका है, अभी समय भी है आपके पास, आज संडे है, तो आप लोग इसको पूरा का पूरा करिए। मैंने पूरी प्रैक्टिस आपको बता दी है और इसके बाद फिर मैं इसका सोल्यूशंस करवाऊंगा। चलिए, तो आज की क्लास के लिए इतना ही। आपको बहुमूल्य समय लेने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।